आज करूँगा, कल करूँगा, ऐसे करते करते कई दिन महीने और साल निकलते जा रहे हैं, फिर भी आप हाथ पे हाथ धरे बैटे हूँ, कुछ करना तो चा रहे हो मगर हो नहीं पा रहा है, क्यों दोस्त, तेरी कहानी भी कुछ ऐसी है ना, तेरे सपने तो बड़े बड़े है तुझ में उन्हें पूरा करने की चाहत भी है, पूरा कर भी सकते हूँ, मगर मोबाइल, लड़की और सोचल मीडिया जैसे डिस्ट्रेक्शन्स तुमारी आँको पर धूल जोक रहे हैं, और तुम और तुमारे सपनों के बीच दिवार बनके खड़े हो रहे हैं, अगर सपना पूरा करने की दोड में आगे निकल जाओगी, आप सोच रहे होंगे, 21 दिन ही क्यों, 25 दिन भी तो ले सकते हूँ, 30 दिन लेलो या 20 दिन लेलो, राउंड फिगर में बात करो ना, दोस्तो ऐसा है कि 1950 के देसक में, मैक्सवेल मॉल्च नाम का एक लेकर था, जिसने अ दिस्ट्रेक्शन्स को अलविदा कह दो, दोस्तो 21 दिन का यह है टाइम पिरियड, आपके लिए सिर्फ एक टास्की नहीं है, यह एक जंग है, जिसे जितने के लिए आपको सबसे पहला काम यह करना है, कि सभी डिस्ट्रेक्शन्स को टाटा गुडबाई कह देना है, मोबा बास भी नहीं रहेगा, और डिस्ट्रेक्ट करने वाली बासुरी भी नहीं बजेगी, दोस्तो यह सोचल मीडिया डिस्ट्रेक्शन्सी हैं, जिसने आपको सपनों की उडान भरने से रोक रखा है, आपको जकट रखा है, इस जकट से अगर भार निकलना है न, तो इस जकट को तोड़ना होगा, मानता हूँ कि ये आपके लिए आसान नहीं होगा, बार-बार मोबायल के और हाथ जाएगा, पर आपको आपको आपकी विल पावर के धंपर उसे जाने से रोकना है, बस 21 दिन उसे रोक के रखो, और 21 दिन बाद रिजल्ट देखो, नमबर 4, वेक अप early in the morning, आपको हसी आ रही होगी, कि सपना पूरा करने के लिए सुबह 4 बज़े उठने की क्या जरूरत है, है ना, इसी हसी के साथ आपको यही सवाल स्टीव जोब से पूछना चाहिए, क्योंकि जब तक वो जिन्दा रहे, वो इसी टाइम पर उठते थे, यही सवाल आपको दुनिया को योग और ज्यान का पाट पढ़ाने वाले गुरू और हमारे देश के प्रधान मंतरी से पूछना चाहिए, क्योंकि ये लोग भी इसी टाइम को दब परफेक्ट टाइम आप सकसेस कहते हैं, चार बज़े उठने का मतलब यह नहीं है, कि आप भहुत एक्टिव इसका मतलब यह भी होता है, कि आप अपने सपने, अपने गोल को अचीव करने की होड में फुली फोकस दो, सर्दी के दिनों में जब चदर से निकलने का बिलकुल भी मन नहीं करता, तब भी अपनी विलपावर की समता को जानकर वही इंसान उस टाइम पर उठ सकता है, जि एक दिन वो एक ऐसा मुकाम हासिल करेगा, जहां उसे बैठे बैठे सब मिलेगा, वो फुल ऐसो आराम की जिन्दगी जियेगा, वो अपने गोल को अचीव करने के प्रती फुली डेडिकेटेड था, उसका डेडिकेशन लेवल इतना हाई था, कि ना तो वो ठीक से सोता और ना ही ठीक से खाता था, उसने अपना सपना पूरा करने के लिए कोई भी कसर नहीं छोडी थी, वो सोचता था कि गोल अचीव करने के बाद तो यह सब करना ही है, अपने इसी डेडिकेशन, अपनी इसी खुन पसीना एक कर देने वाली महनत के दम पर उसने वो मुकाम हासिल भी कर लिया, अब उसके पास हो सब कुछ था, जिसे पाने के उसने सपने देखे थे, लेकिन एक दिन कुछ ऐसा हुआ, कि उसकी एक सपने को पूरा करने की इतने सालू की महनत चंद मिंटों में ही चकना चूर हो गई, उसे एक ऐसी वीमारी ने घेर लिया, जिसका कोई भी इलाज नहीं था, उस टाइम उसे रियलाईज हुआ, कि सपना पूरा करने के सफर में उसे अपने सरीर, अपनी हेल्थ पर जितना ध्यान देना चाहिए था, उसने नहीं दिया, जिसका भुगतान उसे अभी इस तरह करना पड़ रहा है, कहने का मतलब बस यही है, कि सपना लिए यह सब कर रहे हो, उसी की हालत को इगनोर कर दो, इन 21 दिनों में आपको हर दिन 4 बज़े उठते ही कम से कम आदा घंटा मेडिटेशन और आदा घंटा एकसरसाइस करनी ही है, इस तरह दिन में कम से कम एक घंटा अपनी बोड़ी और ब्रेन को सार्प करने के लिए दे दिन पर रिल्स देखने की, कॉमिक बुक्स पढ़ने की आदत है, तो 21 दिन के इस सफर में आप रोज कम से कम एक घंटा एक ऐसी बुक पढ़ोगे, जिसका आपकी प्रोडेक्टिविटी पर पोजिटिव इंपक्ट बड़ेगा, कोई नई स्किल सीखो, ऐसी आदत डालने स ना केवल आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा, बलकि इसका आपकी ठिंकिंग पाउर पर भी एक पोजिटिव इंपक्ट बड़ेगा, ये आदतें आपको दिन भर एनरजेटिक रहने में मदद करेंगी, 21 दिन बिना किसी एक्सक्यूज के आपको ये डेली करना है, नमबर पर आपको बिलकुल भी कंट्रोल नहीं है, तो कैसे आप काम कर पाऊगे, और कैसे अपना गोल अचीव कर पाऊगे, अपनी लगाम अपने हाथ में रखना सीखो, मोबाल जैसे डिस्ट्रेक्शन के हाथ में अगर आपकी लगाम होगी, तो वो आपको ऐसे दोड़ाएगा क आप चाहकर भी कुछ नहीं कर पाऊगे, इन 21 दिनों में उन सभी चीजों से दूरी बना लो, जो आपका कंट्रोल अपने हाथों में लेने का प्रियास करती हैं, देखो, 21 दिन में आदत डालने के साइकोलोजी को दुनिया के जदतर साइकोलोजिस्ट इंकार करते हैं, इस तब ही उपाएगा जब आपका सपना बड़ा होगा और उस सपने को पूरा करने की चाहत भी, दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ जरूर सेर करना, बाकि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लेना, ताकि ऐसे ही पाउरफुल मोटिवेशनल वीडियो जापको मिलते रहें, बाकि मिलते हैं अगली वीडियो में, जै हिंद, जै स्रीकरशना